वेलकम बैक अगेन फिर से Study Service में। तो सबसे पहले नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, जिस भी भाषा में आप कंफर्टेबल हैं कंफर्टेबल हो जाइए, क्योंकि मैं लेके आ चुका हूँ हमारी टेंथ वीडियो, हमारी प्रैक्टिस सेट जो हमारा एसएसटी का चला था। टारगेट जो हमने रखा था इस बार इस बार नब्बे पार का जो हमारा लक्ष्य था उसको लेकर। तो मेरा नाम सुमित है, तो स्टार्ट करते हैं हम आज की हमारी प्रैक्टिस क्लास। तो देखिए आपकी स्क्रीन में पहला क्वेश्चन आपको शो हो रहा होगा, साथ साथ में कमेंट सेक्शन में आप बताते चलिएगा आपकी कितनी प्रिपरेशन हो चुकी है, कितने क्वेश्चन आपके डेली वीडियोस में आ, सही हो रहे हैं और कितने गलत हो, आ, हो रहे हैं, तो वो कमेंट सेक्शन में आप साथ साथ में मुझे बताते चलिएगा। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है हमारा, बीपीसीएस 2001 में भी आया था और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं लेके आ रहा हूँ जो मोस्ट ऑफ द टाइम पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। विश्व की सबसे ऊँची चोटियाँ किस प्रकार के पर्वत पर पाई जाती हैं? आपको बताना है, आपको माउंटेन्स बताने हैं जहाँ पर आपको टाइप बतानी है माउंटेन्स की कि जहाँ पर विश्व की सबसे बड़ी चोटियाँ पाई जाती हैं। तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं। तो आपको पता है कि विश्व की जो सबसे ऊँची चोटी है जो हमारे यानी माउंट एवरेस्ट, वो कहाँ पर आपके द ग्रेटर हिमालय में पाई जाती है और वो कौन सी जो पर्वत श्रृंखला है वो कौन सी श्रेणी में आती है, कौन से टाइप में आती है। तो इसका आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, नवीन। जो नवीन जो श्रृंखला है आपकी पर्वत की उसमें आपकी आती है यानी यंग माउंटेन्स, जो आपके यंग फोल्ड माउंटेन जो हाल ही में अभी सबसे जो यंग हम उन्हें कहेंगे जो सबसे हाल ही में बने हुए हैं। जब हमारा गोंडवाना लैंड अलग हुआ था तब ही वो बने थे हमारे। तो इसका आपका राइट आंसर रहेगा option number B, young mountain में आपके विश्व की सबसे ऊँची चोटियाँ पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारा, जो पर्वत श्रेणी श्रेष्ठ अन्य से भिन्न है वह है, यानी आपको बताना है which among of the following mountain range is different from the others. आपके पास चार ऑप्शन देके रखी हुई है, आपको बतानी है इन चारों ऑप्शनों में से सबसे भिन्न कौन सी है। तो देखिए अगर हम बात करें तो आपके पास चार देके रखी है, एल्प्स है, एंडीज है, किलिमंजारो है और हिमालयज है। तो देखिए अगर हम सीक्वेंस में देखिए तो देखिए आपके जो एल्प्स है और एंडीज और आपका हिमालयस, तो ये देखिए तीनों श्रृंखलाएँ हैं आपकी। बट जो किलिमंजारो है वो श्रृंखला के साथ साथ एक माउंटेन भी है, कौन सा? वोल्केनिक। वोल्केनिक आपका माउंटेन भी है, ज्वालामुखी का एक पर्वत भी है किलिमंजारो। तो इसका जो आपका राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर सी रहेगा। और ये कहाँ पर है ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है और इसकी साथ में हाइट बतानी है। क्या क्या बताना है आपको? आ, प्लेस बताना है आपको कि ये कौन से प्लेस में है और साथ में इसकी आपको हाइट बतानी है कितने मीटर की हाइट में है और विश्व की कौन से नंबर की सबसे ऊँची चोटी है? तो आपको ये कमेंट सेक्शन में बताना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा, कालाहारी मरुस्थल आपको बताना है कहाँ पर आपका स्थित है, अवस्थित है। आपको बताना है कालाहारी डेजर्ट यानी मरुस्थल आपका कहाँ पर स्थित है। तो इसका अगर राइट आंसर अगर हम देखें तो यहाँ पे आपको चार देश देके रखे हुए हैं, तो आपको ऑप्शन वाइज आपको देखना है कि कौन सा आपके देश हैं जहाँ पर ये पाए जाते हैं। तो देखते हैं हम कंट्रीज का देखते हैं हम। बोत्सवाना है आपकी पहली, तो जी हाँ बोत्सवाना में भी आपका आता है कालाहारी डेजर्ट आपका आता है। उसके बाद आपका नाम नाम्बिया आ गया आपका, नाम्बिया में भी आएगा। तो देखो जो आ, जोरे में नहीं आएगा और जिम्बाब्वे में भी आपका नहीं आता है। तो कौन कौन से दो आपके हो गए, ऑप्शन नंबर फर्स्ट और सेकंड। तो इसका जो आपका राइट आंसर रहेगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी रहेगा, फर्स्ट और सेकंड। कौन कौन से? बोत्सवाना और नाम्बिया। हल्का सा हम इसे मैप के थ्रू देख लेते हैं। तो देखिए ये आपका मैप है। सबसे पहले तो ये आपका बोत्सवाना आ जाता है, यहाँ पर आपका बोत्सवाना है, ये आपका नाम्बिया है, और साथ आ, साथ में जो तीसरा आपका देश है जहां पर ये आता है वो आपका है साउथ अफ्रीका। ठीक है, कौन सा डेजर्ट? काला आ, कालाकारी आ, हमारा डेजर्ट है वो आता है, तीन देशों में आता है। तो डेजर्ट का जो ये टॉपिक है आपका ये काफी इंपॉर्टेंट होता है, यहाँ से आपका एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्थ। निम्नलिखित में से विकल्पों में से आपको बताना है जो आपका कोयला है जो सबसे आपका शुद्ध रूप का है, यानी सबसे प्योर है आपका। Which of the following is the purest form of the coal. तो आपका जो सबसे शुद्ध यानी सबसे बेस्ट आपकी कोयले की वेराइटी है वो आपको बतानी है। तो आपके पास चार वेराइटी देके रखी हुई है, तो चारों में से अगर हम देखें तो आपकी जो ऑप्शन नंबर ए है यानी एथ्रोसाइट, ये आपकी सबसे बेस्ट वेराइटी है, ना केवल इंडिया में बल्कि पूरे विश्व में, यानी आपके पूरे वर्ल्ड में अगर सबसे अच्छी कोई आ, कोयले की वेराइटी है तो आपकी एथ्रोसाइट है आपकी। क्यों? क्योंकि इसमें आपका ल, आ, लगभग जो सबसे ज्यादा जो मात्रा पाई जाती है वो आपकी कार्बन की पाई जाती है। कार्बन की इसमें काफी ज्यादा मात्रा पाई जाती है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। साथ में ध्यान रखिएगा जो इंडिया में जो सबसे अधिकतम रूप में पाया जाता है तो वो कौन सा पाया जाएगा आपका? इंडिया में आपका जो सबसे अधिकतम रूप में आपका जो कोयला मिलेगा वो आइथ्रोसाइट का नहीं मिलेगा, वो मिलेगा आपका विटोमिन्स का आपका वेराइटी का आ, कोयला आपका इंडिया में पाया जाता है। मोस्ट ऑफ द इंडिया में यही पाया जाता है आपका, और ये वर्ल्ड में सबसे सेकंड नंबर पर वेस्ट आ, कोयले में ही आता है जो आपके भारत में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ हमारा, उत्तर कोरिया तथा दक्षिण कोरिया की अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, यानी आपसे ये क्या पूछ रहा है, आपको अंतर्राष्ट्रीय सीमा बतानी है, यानी इंटरनेशनल बॉर्डर के बारे में पूछ रहा है, कौन कौन से देश के बीच में, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया। तो चार ऑप्शन आपके पास दे रखे हुए हैं, तो इसका जो आपका राइट ऑप्शन रह जाएगा वो थर्टी एट रहेगा। तो यहाँ पे हल्का सा टाइपिंग का आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव को कट कर कर आप लिख लीजिएगा thirty eight degree north latitude आपका thirty eight degree north latitude आपका इसका होगा ऑप्शन नंबर बी। तो मैप के थ्रू एक, यहाँ इसे एक बार देख लेते हैं। तो देखिए इसे आप थर्टी एट पैरेलल के नाम से भी हम जानते हैं, थर्टी एट डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड के नाम से तो हम जाने के जानेंगे, अगर ऑप्शन में पैरेलल आता है तो इसे हम थर्टी एट पैरेलल के नाम पे भी जानते हैं। कहाँ कहाँ, ये देखिए आपका साउथ कोरिया है और ये नॉर्थ कोरिया, और ये इन दोनों को अलग करता है। जो ये आपकी लाइन दिख रही है लैटिट्यूड की, इन दोनों को ये अलग करने का काम करती है ये रेखा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। उससे पहले मैं आपको बता दूं, टीचर डेज जैसे आपको पता है आ रहा है, तो Study Service में ऑफ चला है टीचर डे का। लगभग सभी जितने भी हमारे अभी कोर्सेज स्टार्ट हुए हैं या फिर जो रनिंग में है, उन सब में लगभग आपको फोर्टी परसेंट तक का ऑफ Study Service में देखने को मिलेगा। चाहे वो आपके TET के हो, चाहे वो आर्ट्स का हो, मेडिकल का, नॉन मेडिकल, एलटी, जेवीटी, या फिर चाहे वो हम कमीशन की बात करें, कमीशन में भी आपको सभी स्ट्रीम में देखने को मिलेंगे, और साथ में पुलिस, पटवारी और उधर कई सारे कोर्सेज हैं, उन सब में भी आपको ऑफ देखने को मिलेगा। अब क्या करना होगा आपको, ज्यादा कुछ नहीं, इनरोल होने के लिए आपको नंबर आपको शो हो रहा है स्क्रीन पर, आपको इसमें व्हाट्सएप मैसेज करना है। जिस भी आप कोर्स में इनरोल होना चाहते हैं उसके रिगार्डिंग आप व्हाट्सएप में इंक्वायरी पूछ सकते हैं और जल्दी से इनरोल हो जाइए। लगभग आपको फोर्टी परसेंट तक का ऑफ मिल, आ, मिल रहा है, ये आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकती है इनरोल होने के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा, किस देश को श्वेत हाथी की भूमि कहा जाता है? यानी आपको बताना है which country is the called the land of white elephant. White elephant आपको किस कंट्री को कहा जाता है? तो देखिए व्हाइट एलिफेंट आपको बताना है, तो ऐसी एकमात्र एक ही पूरे विश्व में आपके देश है जिसे हम व्हाइट एलिफेंट के नाम से जानते हैं, तो वो आपका है थाईलैंड। यानी ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर रहेगा। व्हाइट एलिफेंट के नाम से हम थाईलैंड को जानते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन था हमारा। इसमें क्या आपसे पूछा है, लवणता की सा- सर्वाधिक जो मात्रा है, यानी आपका जो खारापन का जो पानी है उसकी आपको बतानी है, जो सबसे ज्यादा खारा आपका पाया जाता है, यानी आपका the highest amount of salinity is the found in, वो कहाँ पर पाया जाता है। तो देखिए जो विश्व में सबसे ज्यादा पाया जाता है ना हमारा, वो भी आपको यहाँ पे ऑप्शन में देखने को नहीं मिलेगा। अगर वो ऑप्शन में होगा तब उसका राइट आंसर रहेगा, बट अभी हमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है। मैं वो भी आपको करवाऊँगा कि विश्व का जो सबसे ज्यादा खारा पानी है वो कहाँ पर है और कौन सी नदी में पाया जाता है। तो अभी हम फिलहाल हम इन चार ऑप्शनों के अकॉर्डिंग चलेंगे। तो इन चार ऑप्शनों के अकॉर्डिंग जो आपका सबसे ज्यादा खारा पानी है वो आपका मृत सागर यानी डेड सी में पाया जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए। और अगर हम देखें जो विश्व का सबसे ज्यादा खारा पानी आपका पाया जाता है तो वो कौन से में पाया जाता है आपका, वॉन लेक में पाया जाता है आपका, वॉन लेक में। और ये कहाँ है आपकी, ये तुर्की में है आपकी, तुर्की में ही है आपकी। और दूसरे नंबर पर हमारा आता है हमारा डेड सी, जिसकी हम बात कर रहे हैं इस क्वेश्चन में, जो आपको ऑप्शन देके रखी हुई है आपकी डेड सी की। तो ये विश्व का दूसरा है और पहला है आपका वॉन लेक, जो कहाँ है आपका, तुर्की में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर एट तुम्हारा, नील, जिसे हम नाइल आ, के नाम से भी जानते हैं, नील नदी निम्नलिखित में से किस झील से निकलती है? आपको बताना है जो इसका जो ओरिजिन पॉइंट है जो आपकी है, from which of the flowing lake does the Nile river originated. आपको बताना है जो आपकी नील नदी है वो बेसिकली आपकी कहाँ से ओरिजिनेट होती है, निकलती है। तो इसका जो आपका राइट आंसर रहेगा वो लेक विक्टोरिया रहेगा आपका, विक्टोरिया झील से हमारी निकलती है। कैसे निकलती है और कहाँ से निकलती है इसे हम एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे अभी मैप नहीं है तो मैं आपको ऐसे बता देता हूँ। हमारी अफ्रीका में नील नदी है। जब आपकी आ, नील नदी निकलती है तो आपकी कुछ इस तरीके से आपकी काफी सारी नदियाँ मिलती हैं। यहाँ पे आपकी विक्टोरिया एक रिवर है जिसके आगे जाने पर हमारी नील नदी का ओरिजिन होता है और वो जाती है। तो तीन चार नदियों के मिक्सअप से आपकी हमेशा नील नदी बनती है, बट जो ओरिजिन पॉइंट है वो आपकी विक्टोरिया झील का है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं हमारे, चंबल नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? तो ये भारत की एक काफी प्रसिद्ध नदी है, आपको चंबल रिवर बतानी है। Which city is the situated of the bank of the river Chambal. तो चंबल के पास जो हमारा शहर बसा है वो हमारा कोटा बसा है। तो इसका आपका डी आंसर बिल्कुल राइट रहेगा आपका। कोटा जो आपकी सिटी है वो चंबल के, चंबल जो रिवर है उसके बिल्कुल साथ स्थित है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर टेंथ हमारा, दुनिया में सबसे बड़ा ग्रीनलैंड के बाद द्वीप है, यानी आपको बताना है which is the largest after Greenland Iceland island in the world. तो देखिए क्वेश्चन में आपको क्लियर हो रहा है दुनिया का सबसे बड़े के बाद पूछा है, क्वेश्चन में देकर भी रखा है आपको ग्रीनलैंड के बाद, यानी तो इससे एक चीज क्लियर होती है आपका जो सबसे बड़ा अगर कोई आइलैंड है वो ग्रीनलैंड है आपका। तो आपको अब दूसरे नंबर का बताना है, दूसरे नंबर का आपका कौन सा है, तो इसका आपका राइट आंसर रहेगा न्यू गिनी। न्यू गिनी आपका दूसरा है विश्व का जो सबसे बड़ा आइलैंड है, पहला आपका ग्रीनलैंड होगा। इसे हम मैप के थ्रू हम देख लेते हैं, तो ये देखिए हमारा ग्रीनलैंड है हमारा, और दूसरे पर हमारा न्यू गिनी है यहाँ पर। तो आई होप आपको आज काफी क्वेश्चन क्लियर हुए होंगे। तो जल्दी हम मिलेंगे हमारी अगली नेक्स्ट वीडियो के साथ, जिसमें हम और थोड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थोड़ा एडवांस की तरफ जाते जाएँगे। हम भारत की तरफ भी अब धीरे धीरे एंटर करेंगे अच्छे से डिटेल से, जैसे हमारे पठार हो गए, हम पठारों की बात करेंगे, आ, प्लेटूज हो गए हमारे जो हम पठार कहते हैं, तटीय रेखा हमारे कोस्टल एरियाज की हम बात करेंगे, माउंटेन रेंजेस की बात करेंगे। हम ऐसे कई सारे अब आगे क्वेश्चन लेके आने वाले हैं। तो जिन्होंने अभी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है वो जाके प्रीवियस वीडियो देखें, और जिन्होंने देखी है वो कमेंट सेक्शन में बताएँ उनकी प्रोग्रेस कैसी है, कितने क्वेश्चन उनको आ रहे हैं। तो जल्दी हम मिलते हैं हमारी अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप रिवीजन करते रहिए और साथ में डेली प्रैक्टिस करते रहिए।